Hello everyone, this is Neeta and welcome to my channel cook with Dil Se. आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी मटर की पूड़ी की, जो फ्रेश हरे मटर होते हैं उसकी पूड़ी की रेसिपी शेयर करूँगी। काफ़ी टेस्टी लगता है। इसको आप लंच, डिनर या फिर ब्रेकफास्ट में भी बना के खा सकते हैं। एक बार ये रेसिपी इस तरीके से आप जरूर ट्राई करिएगा, I am sure कि आपको पसंद आएगी। चलिए शुरू कर लेते हैं आज की रेसिपी मटर की पूड़ी की।
मटर की पूड़ी या कचौड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग प्रोसेस में मटर को बॉईल करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक पतीले में, छोटे से पतीले में गैस के ऊपर रखा और उसमें पतीले में पानी ऐड किया। एक गिलास के करीब ये पानी है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसमें ऐड कर देंगे हरा मटर, फ्रेश हरा मटर। अगर आप फ्रोजन मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये प्रोसेस नहीं करें, बॉईल नहीं करें, क्योंकि ऑलरेडी वो हाफ कुक होता है, बॉयल्ड होता है फ्रोजन वाला। तो जब आप फ्रेश मटर लें तभी ये प्रोसेस करें। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश मटर लिया है 250 ग्राम के करीब, और इसमें मैंने आधा छोटी चम्मच से नमक ऐड किया और इसको मिक्स कर लिया। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसको उबलने के लिए छोड़ देंगे। जब तक वो उबल उबलेगा तब तक हम लोग दूसरा प्रोसेस कर लेंगे, आटा इसके लिए तैयार कर लेंगे, डो बना लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा इस्तेमाल किया है। गेहूँ का आटा दो कप के करीब मैंने ऐड किया परात में, और फिर इसमें अब ऐड कर देंगे नमक टेस्ट के लिए। तो हल्का सा नमक यहाँ पे ऐड करें, ज़्यादा नहीं करें। और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे अजवाइन। अजवाइन से बहुत अच्छा आटा बनेगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इस पूड़ी का या फिर कचौड़ी का। आप कुछ भी बोल सकते हैं, दोनों बोल सकते हैं, कचौड़ी या पूड़ी। तो यहाँ पे मैंने अजवाइन ऐड किया एक चम्मच के करीब, और इसको अब मिक्स कर लेंगे हाथों से सूखा पहले। और इसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा अच्छा सा तैयार कर लेंगे। जस्ट लाइक हम लोग जो चपाती बनाते हैं, आटा तैयार करते हैं, वैसे ही यहाँ भी थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें आटा गूँथ लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा यहाँ पे ऑलमोस्ट पहले सूखे आटे को समेट लेंगे और थोड़ा सा मसल के इसको एक अच्छा सा आटा सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने गूँथ लिया आटा, ये रेडी है हमारा आटा। अब इसको ढक कर साइड में रख देंगे और फिर उधर चेक कर लेंगे अब मटर उबल रहा है तो ये हो गया है कि नहीं। तो इसको मैंने फिर से चला लिया, ये पाँच मिनट हो गया, उबल रहा, उबल गया है। तो इसको जस्ट उंगलियों से दबा कर देखा, ये मटर काफ़ी सॉफ्ट हो गया है, पक गया है। तो मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया और ऑफ़ करने के बाद इसको बहुत अच्छे से पहले ठंडा कर लेंगे। मटर को पानी से निकाल देंगे, इसका पानी और मटर अलग कर लेंगे। मटर से आप देख सकते हैं एक छन्नी से मैंने पानी को अलग कर लिया, मटर को अलग, और इस मटर को ऐसे ही छन्नी में थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया तो ये काफ़ी अच्छी तरह रूम टेम्परेचर पे आ गया, ठंडा हो गया। जब ये मटर ठंडा हो जाए फिर इसको पोटैटो मैसर की सहायता से इस तरह से मैश कर देंगे थाली में रखकर, चौड़े से बर्तन में रख लें मटर को, फिर इसको पोटैटो मैसर से मैश कर लें। अगर आपके पास पोटैटो मैसर नहीं है तो आप ग्लास या कटोरी से भी इस तरह दबाते रहें तो बहुत अच्छे से ये मैश हो जाता है। चूँकि ये काफ़ी सॉफ्ट हो गया है मटर तो बहुत ईजिली ये मैश हो जाता है। तो इस तरह से मैंने पोटैटो मैसर की सहायता से यहाँ पे मैश कर लिया मटर को। अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा ये बाइंडिंग आए इसमें, मतलब स्टफिंग अच्छे से, मतलब पूड़ी के अंदर स्टफिंग अच्छी हो, इसके लिए इसमें थोड़ा सा बाइंडिंग देंगे। तो बाइंडिंग के लिए यहाँ पे एक उबला हुआ आलू मैंने ये इस्तेमाल किया है। तो ये बॉयल्ड आलू है, इसको आप घिस के डालेंगे, इसमें ग्रेट करके डालेंगे, ताकि ग्रेट इसलिए करेंगे ताकि इसमें लम्स नहीं रहें। अगर हम मैश करते हैं तो हल्का सा लम्स रहने का चांस है, गुठली इसकी मतलब जो छोटी-छोटी रह जाती है उबले आलू की, तो वो नहीं रहनी चाहिए। चूँकि वो रहेगा तो फिर ये पूड़ी अच्छे से हम बेल नहीं पाएंगे, वो फटेगी। तो इसके लिए यहाँ पे ग्रेट करके वो बॉयल्ड आलू को इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने घिस लिया डायरेक्टली, जो मटर वाली थाली है और जो हमने मैश किया था उसी में डायरेक्टली हम लोग घिस लेंगे ग्रेटर से, और फिर इसको अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे। अब इस तरह से आप देख सकते हैं, जैसे दबाते हुए हल्के हाथों से इसको मिक्स किया मैंने, तो आलू और मटर ये मिक्स हो गया। अब इसको साइड में रखेंगे। अब नेक्स्ट प्रोसेस क्या करेंगे, एक कढ़ाई रखेंगे गैस के ऊपर और इसमें ऐड करेंगे तेल। इसको थोड़ा चटपटा बनाएंगे स्टफिंग को, मटर की स्टफिंग को। तो इसके लिए कढ़ाई रखा मैंने गैस के ऊपर, फ्लेम को मीडियम रखेंगे और फिर इसमें तेल ऐड करेंगे। मैंने डेढ़ चम्मच के करीब छोटी चम्मच से तेल ऐड किया। जैसे ही हल्का सा गर्म होगा तेल, इसमें ऐड कर देंगे एक छोटी चम्मच से जीरा, अक्खा जीरा। और इसमें फिर मैंने बारीक कटा हुआ हरी मिर्च ऐड किया। हल्का सा ये तेल में ऐड करेंगे मिर्च बारीक कटा हुआ, तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है इसका, काफ़ी चटपटा और हल्का सा स्पाइसी भी बनता है। तो यहाँ पे गरम तेल में बारीक कटा हुआ हरी मिर्च ज़रूर ऐड करें, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने जीरा और हरी मिर्च को अच्छे से सौटे कर लिया, भून लिया और उसके बाद इसमें मैंने बारीक कटा हुआ आधा प्याज ऐड किया। ज़्यादा प्याज यहाँ पे नहीं ऐड करना है, जस्ट फ्लेवर के लिए ऐड करना है। तो हल्का सा फ्लेवर आए, अच्छा बने ये स्टफिंग, इसके लिए हाफ प्याज, आधा प्याज मैंने बारीक कटा हुआ ऐड किया। प्याज ऐड करने के बाद इसको भी अच्छे से पका लिया, प्याज को भून लिया थोड़ी देर के लिए। और जब ये प्याज भून गया फिर इसमें मैंने ऐड किया एक चम्मच, बड़ी चम्मच से अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद जस्ट इसको प्याज के साथ मिक्स कर लेना है। इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इस पेस्ट को जस्ट मिक्स कर लेना है प्याज के साथ। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको मिक्स कर लिया अदरक लहसुन के पेस्ट को। फ्लेम को यहाँ लो टू मीडियम रखेंगे। अब इसमें सारे सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ऐड किया एक चम्मच, छोटी चम्मच से लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच से हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे, फिर जीरा पाउडर ऐड किया मैंने, एक चम्मच, छोटी चम्मच से जीरा पाउडर ऐड कर देंगे। इसके बाद ऐड कर देंगे यहाँ पे आधा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। ये मसाले में सिर्फ हमें इतना ही ऐड करना है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है स्टफिंग का। जो मटर की स्टफिंग बनेगी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मसाले ऐड करने के बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। एक से दो मिनट के लिए लगातार चलाते हुए हमें मसालों को पका लेना है और चलाते रहना है ताकि ये जले नहीं। फ्लेम को यहाँ पे लो रखें। हल्का सा भून गया मसाला, अब इसमें ऐड करेंगे ये जो हमने मैश करके रखे थे मटर, उसको मैंने ऐड किया यहाँ पे। इसको ऐड करने के बाद इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक ऐड कर दें। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ और एक चम्मच आमचूर पाउडर। ये आमचूर पाउडर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, हल्का सा खट्टापन आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो एक बड़ी चम्मच से मैंने आमचूर पाउडर ऐड किया, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड कर देंगे फ्रेश। और अब इन सारी चीज़ों को हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना, कर लेना है। फ्लेम को लो रखेंगे ताकि ये जले नहीं, क्योंकि सारी चीज़ें सूखी हैं। और एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही लगातार चलाते हुए मिक्स करते हुए हमें इसको और पका लेना है। और आप देख सकते हैं इसका जो मॉइस्चर था मटर का और भी आ, कम हो गया है भूनने की वजह से। तो इसी लेवल पे आके हमको गैस को ऑफ कर देना है। ये हमारा स्टफिंग तैयार है, बहुत बहुत ही अच्छा स्टफिंग बन के तैयार हो गया है। इसको अब कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। इसका मॉइस्चर जो होता है जितना ड्राई होगा ना ये स्टफिंग, उतनी अच्छी फीलिंग होगी और वो फटेगी नहीं जब हम बेलेंगे तो। तो कोशिश करें जो मटर का मॉइस्चर है ऐसे कढ़ाई में ही लगातार चलाते हुए कुछ देर के लिए पकाएंगे तो वो पूरा ड्राई हो जाता है। इस तरह से हमें ड्राई कर लेना है। तो मैंने बाहर निकाल लिया और ये स्टफिंग को थोड़ी देर के लिए ठंडा किया, ऐसे ही छोड़ दिया थाली में निकाल कर, तो ठंडा हो गया। और फिर अब स्टफिंग इजी हो, हमको इजी लगे, मतलब स्टफिंग इजी करने के लिए यहाँ पे मैं इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना ले रही हूँ। आप ये ऑप्शनल है, अगर आपको लगे कि स्टफिंग डायरेक्टली पूड़ी बेल कर करना है तो वैसे भी कर सकते हैं। मुझे ये प्रोसेस से इजी लगता है। मैंने ये स्टफिंग को छोटे-छोटे बॉल्स बना लिए ताकि हमको इजी रहे भरने में पूड़ी के अंदर। तो मैंने स्टफिंग को ऐसे बॉल्स बना के साइड में रख दिए। अब क्या करेंगे, जो आटा गूँथ के रखा था उसको एक बार थोड़ा सा कुछ देर के लिए मसल लेंगे हल्का सा, और फिर इसके गोले करेंगे। तो ये पूड़ियाँ आप अपने पसंद के अनुसार छोटा बड़ा कर सकते हैं।
मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ का बना रही हूँ, बहुत छोटा भी नहीं बनाऊँगी, बहुत बड़ा भी नहीं, तो मीडियम साइज़ का मैंने को इसकी बॉल्स बना लिए आटे के। और अब इसको हल्का सा बेलेंगे, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है अभी, हल्का सा थोड़ा पूड़ी, जो छोटा पूड़ी होता है ना, उसी साइज़ का बेल लेंगे। और इसके सेंटर में ये जो बॉल्स बना के रखे हैं स्टफिंग की, इसको रखेंगे और चारों तरफ से इस तरह से सील कर देंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी ईजिली हो गया ये, काफ़ी इजी तरीके से ये पूड़ी बन रही है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे आपकी भी बहुत अच्छे से बन जाएगी और बहुत ही अच्छा बनेगा, फटेगा नहीं बिल्कुल भी। तो इस तरह से मैंने सील कर दिया और सील करने के बाद उंगलियों से चारों तरफ से हल्का सा दबा देंगे किनारों से इस पूड़ियों को। और फिर सूखा आटा लगाकर, गेहूं का ही आटा है ये भी, तो आट-, सूखा आटा लगाकर इसके ऊपर से आप हल्के हाथों से बेल लेंगे। जितना बड़ा चाहिए आपको उतना पतला भी कर सकते हैं, मोटा भी रख सकते हैं, आप अपनी पसंद से पूड़ियाँ बेल लें स्टफिंग करने के बाद। तो इस बात का ध्यान रखें, बस हल्के हाथों से ही बेलना है, प्रेशर नहीं लगाना है। तो आप देख सकते हैं एक पूड़ी हमारा तैयार हो गया, बहुत ही अच्छा, बिल्कुल नहीं फटा। इसी तरीके से मैंने दूसरा भी स्टफिंग कर लिया, छोटा सा पूड़ी बेला, फिर उसमें और बॉल्स रखें, स्टफिंग बॉल्स रख दिए और चारों तरफ से सील करके हल्के हाथों से इसको बेल लिया। तो ये हमारा दूसरा पूड़ी भी तैयार हो गया। इसी तरीके से मैंने सारे के सारे पूड़ियाँ बेल के तैयार कर लिए। अब इसको फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई यहाँ पे हाई फ्लेम पे मैंने गरम होने के लिए रख दिया था तेल को। फ्लेम को हाई रखें और जब पूड़ियाँ डालें अंदर फिर फ्लेम को मीडियम कर दें ताकि ये अच्छे से पके और अच्छी तरह धीरे धीरे फूल फूले और ये क्रिस्पी बने। तो यहाँ पे पूड़ियाँ ऐड करने के बाद, इसमें डालने के बाद इसको हल्का सा इस तरह से छलनी से दबाते रहेंगे। दबाने से क्या होगा, ये और ज़्यादा फूलेगी हल्का सा। तो दबा दबा कर इस तरह से उलट पुलट करते हुए हमें बहुत ही सुनहरा लाल होने तक हमको इसको पका लेना है, फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है, बिल्कुल नहीं फटी है और क्रिस्पी भी बनती है और अच्छे से एकदम लाल हो जाती है। मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करें। पहले हाई फ्लेम पे गरम करें तेल को, फिर पूड़ियाँ डालें और फिर मीडियम कर दें और धीरे-धीरे इसको पकने दें और फूलने दें। आप देख सकते हैं ये तो गुब्बारे की जैसा फूल गया, ये तो काफ़ी अच्छा फूल गया, बहुत ही अच्छा बनता है। एक बार इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करें मटर की पूड़ी, I am sure कि आपको पसंद आएगी। इसको आप आलू की ग्रेवी वाली सब्जी होती है उसके साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। मैंने आज आलू और, अ, टमाटर की सब्जी के साथ इसको सर्व किया है। फीलिंग भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छी हुई है, बहुत टेस्टी लगती है। सो I hope कि आपको आज की ये मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। So thank you for watching. मिलते हैं।